हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मैं अंकित शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Physics Guru में। यहां पढ़ते हैं हम ग्रेजुएशन के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, और ये B S C third year physics की क्लास है जो रोजाना शाम को, अ, साढ़े छः बजे होती है। केमिस्ट्री आपकी सात बजे होती है और मैथमेटिक्स में Linear Programming बुक हमारी आपकी एप्लीकेशन Physics Guru पर चल रहा है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके बाद एक तारीख से आपकी रियल एनालिसिस मैथ में चलेगी। चलिए आज हम करते हैं B S C third year का टॉपिक स्टार्ट। आपको मजा आने वाला है। B S C third year physics, B S C third year physics, P H Y S I C S, B S C third year physics पढ़ने वाले हैं। इसमें आज के जो टॉपिक्स हम कवर करेंगे, टॉपिक्स टू बी कवर्ड, जो हम आज ये लास्ट यूनिट चल रही है आपकी, इसमें क्या करेंगे, एवरेज स्पीड दो से तीन चार दिन में कवर खत्म हो जाएगी, फिर आपके इसके एमसीक्यू करेंगे। Average speed, RMS speed, root mean square speed and MP speed. MP मतलब मोस्ट प्रोबेबल। मुझे इनके फॉर्मूले जब मैं बीएससी फाइनल ईयर में था तो फर्स्ट टाइम एमसीक्यू अप्लाई हुआ था, तो मार्केट में ना कोई बुक अवेलेबल थी, ना ही कोई नोट्स अवेलेबल थे, ना ही प्रीवियस पेपर, क्यों पहली बार एमसीक्यू आया था और इनके फॉर्मूले याद करने में ही मुझे बड़ी कंफ्यूजन हो रही थी। तो मैंने क्या करता, एक लॉजिक सा लगाया था दिमाग में, तो मैं आपके सामने उन लॉजिक को लेके चलूंगा। तो हम क्या करते हैं, अपना पहला टॉपिक उठा लेते हैं, एवरेज स्पीड। क्या? Average speed of molecules, average speed, speed of molecules, molecules की एवरेज स्पीड उठाते हैं। एवरेज स्पीड आप जानते हो मॉलिक्यूल्स की, फॉर्मूला आपको पता है, इसे वी से लिखते थे, कितना होता था, under root eight K T upon pi M, ये इसका फॉर्मूला होता है। आप भली भांति इस फॉर्मूले से परिचित हो। अब इसे सोल्व करते थे, एट को अंडर रूट से बाहर लेते थे तो one point five nine six under root K T upon M ये आता था। चलो अब इस फॉर्मूले को मैं क्या करके दिखाता हूँ, प्रूफ। डिस्क्रिप्टिव वालों तुम्हारी आफत है बेटा, तुम्हें प्रूफ याद रखना है, लेकिन जो कौन है आपके जो ऑब्जेक्टिव वाले हैं उन्हें केवल ये under root K T upon pi M formula याद, काम खत्म। चलो हम जानते हैं, we know Maxwell, Maxwell's distribution law, Maxwell's distribution law. आप मैक्सवेल का डिस्ट्रीब्यूशन लॉ जानते हो क्या था? N V D V is equal to four pi N M upon two pi K T की पावर थ्री बाई टू ई की power minus M V square upon two K T into V square D V. Sir ये तो नहीं था आपका, अरे यही था, ये मतलब थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिख दिया, आप देखो सेम ही है, दोनों मैच करो, ठीक। द एवरेज स्पीड, द इसे इक्वेशन नंबर वन मान लो, the average speed is the average of the speeds, average of the speeds possessed P O double S E double S E D by all molecules, full stop. If a gas have N, capital N molecules, molecules यार ढंग से लिखूं, कैपिटल एन भी ढंग से लिखता हूँ, क्या कह रहे हैं, लिखना तो सारे ही ढंग से चाहिए हैं। Capital N molecules and V one comma V two comma V three dot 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 be the velocity of molecules. ठीक, मैंने मान लिया कि मेरे पास बहुत कोई गैस है जो बहुत सारे मॉलिक्यूल से बनी है, कितने, एन, कैपिटल एन, तो एक की वी वन, पहले की वी वन, दूसरे की वी टू, तीसरे की वी थ्री, ऐसी dot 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 N way molecule की क्या है, वी एन स्पीड है। Then average speed will be, then average speed will be. अब किसी भी चीज का एवरेज निकालना हो, अरे यार दो तीन और चार का एवरेज निकाल लो, तो क्या करोगे, जितनी टर्म्स हैं बटे जितने नंबर हैं, एक दो तीन, यही तो करते हो। तो मेरे पास टर्म कितनी है, एन, कौन कौन सी, इसे या तो एवरेज को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं या ऐसे लिखा जाता है। तो मैं मोस्टली बार करके लिखता हूं, तो मैं बार करके लिख रहा हूं। कितना हो गया, V one plus V two plus V three plus कहाँ तक, लास्ट मॉलिक्यूल्स तक, अपॉन एन। ये हमारे पास क्या होगी, average, average, average. If, if N one comma N two comma N three dot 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 N N are molecules, are molecules having speeds V one, V two, V three dot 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 V N respectively. Then यहाँ पे एक चीज़ समझना, ये थोड़ी सा कंफ्यूजिंग है। अब ये गैस है, कंटेनर में गैस मॉलिक्यूल्स है। अब हर एक पार्टिकल की वेलोसिटी हमने अलग-अलग तो मान नहीं रहे, हमने मान लिया 10 की वी वन है, 20 की वी टू है, 5 की वी थ्री है। तो यहाँ पर कैसे लिखी जाएगी, 10 की दस वी वन, बीस की एक की वी वन, तो 2 की कितनी हो जाएगी टू वी वन, तीन की थ्री वी वन, दस की दस वी वन. ये बात समझ रहे बेसिक सी, कोई रॉकेट साइंस नहीं। आप तो थर्ड ईयर वालों हो, आपको तो मुझे इतने बच्चे वाले तरीके में समझाने की ज़रूरत है नहीं, तो मैं इसलिए सीधा लिख रहा हूँ। देन वी एवरेज कितना हो जाएगा, N one V one plus N two V two plus N three V three plus N N V N upon total number तो एन ही रहेंगे। तो मेरे पास वी बार कितना बन गया बेटा, सबमिशन की फॉर्म में लिख दूं एन आई वी आई और आई की वैल्यू 1 से लेके कैपिटल एन तक अपॉन कैपिटल एन। ये मेरे पास क्या हो गया, एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला हो गया ये रहा। सर आप तो एट के टी अपॉन पाई एम बता रहे थे, वो कहाँ से आया, उसे भी हम अभी रख रहे हैं। बस मैंने क्या करा, ये वी बार की जो एन वी वी की वैल्यू थी वो चिपका के मैं इक्वेशन 1 में चिपका दूंगा। सर चिपकाई हो, कैसे चिपकाओगे, ठीक। सब्सटीट्यूटिंग, सब्सटीट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ, किसकी value of N V D V from equation first. Sir ये तो सही है, आप सब्सटीट्यूट तो कर रहे हो, पर कर किस में रहे हो? अरे यार ओहो, वो लाइन में लिखनी भूल गया, चलो कोई बात नहीं, ये रिरेज करके दोबारा लिख देते हैं भैया। वो लाइन में लिखनी भूल गया, दोबारा लिख रहा हूं मैं। देखो क्या, as the speeds of the molecules are, uh, approximately, approximately continuous. अब मुझे एक बात बताओ, जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं उनकी स्पीड कंटिन्यूअस नहीं होती? Then average speed can be written as, अरे यार कंटिन्यूअस होती है, टू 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 वाइब्रेट करते रहते हैं ना, तो हम क्या करते हैं छोटे से हिस्से का लिख के पूरे का इंटीग्रल कर सकते हैं। तो v bar equals to one upon N तो कांस्टेंट, ये रहा वन अपॉन एन तो कांस्टेंट, क्या बचा एन आई वी आई। तो एन आई वी आई को मैं क्या लिख सकता हूँ, एन वी, और इंटीग्रल कहाँ से कहाँ तक, जीरो से इन्फिनिटी डी वी वेलोसिटी के रेस्पेक्ट में, क्योंकि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो कांस्टेंट होते हैं। अब बुक में ऐसे लिखा हुआ है वन अपॉन एन जीरो से इन्फिनिटी, ये नंबर कौन से हैं, वी वेलोसिटी वाले, और वी डी वी। सर ये क्या लिखा आपने, एन वी, अरे ये वी किसी टर्म को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, यहाँ वी केवल ये बता रहा है कि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है वी वेलोसिटी से जो चल रहे हैं, ठीक है। यहाँ वी कोई टर्म नहीं है, ये केवल पूरा एन ही है, ये, ये एन ही है, बस एन यहाँ पे ये बता रहा है कि हमें वे मॉलिक्यूल्स लेने हैं जो वी वेलोसिटी से लग रहे हैं। अब इक्वेशन वन से एन वी डी वी की वैल्यू पेल सकते हो, यहाँ पर देखो वन कहाँ है, ये रही N V D V, N V D V की वैल्यू अब यहाँ इक्वेशन वन से रख देंगे। ये मैं लाइन मिस कर दी थी, मैं कहा जल्दी जल्दी में। On putting the, on putting the value of, value of N V D V from equation first रखाओ, तो वी बार कितना हो जाएगा, एन वी डी वी की वैल्यू क्या थी आपकी, four pi M upon two pi K T की पावर थ्री बाई टू, ये तो कांस्टेंट, लिमिट जीरो से इन्फिनिटी वी की पावर थ्री ई की power minus M V square upon two K T D V D V. देखो ये एन तो कट जाएगा कहाँ से, अरे भाई इसमें ऊपर एन है कट गया, एम फोर भी कांस्टेंट, पाई भी कांस्टेंट, एम भी कांस्टेंट, टू भी कांस्टेंट, पाई भी कांस्टेंट, के भी कांस्टेंट, टी भी कांस्टेंट, एक वी स्क्वायर ये रहा और एक वी उसमें है, तो कितना हो जाएगा बच्चा, एक वी उसमें है, ए ये रहा, तो वी क्यूब ना हो गया। तो बताओ अब इसका इंटीग्रल करना है, इंटीग्रल मुझसे बेहतर आप लोग जानते हो कैसे, अभी बताता हूँ। Is equal to four pi M upon two pi K T की पावर थ्री बाई टू। जब हम इंटीग्रल करते हैं ये आता है one upon two M upon two K T का स्क्वायर। अब इसे सोल्व करेंगे, काटेंगे पिटेंगे तो एट के टी अपॉन पाई एम का अंडर रूट। अब एट की और पाई की भी वैल्यू रखोगे तो कितना बचेगा, one point five nine six under root K T upon M.
ठीक सर, ये इंटीग्रल कैसे कर दिया भैया? फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन से आप कर सकते हो। हालांकि मैं आपको इसका डायरेक्ट जो आपकी बुक में लिखा हुआ है, बुक में क्या लिखा हुआ, अगर जीरो से इन्फिनिटी किसी का इंटीग्रल करना हो तो ई की power minus a x square x cube d x, इसका इंटीग्रल क्या होता है one upon two a square. अब अगर हम इस वाली इक्वेशन से इसे कंपेयर करें, इससे देखो x की जगह तो क्या है v, x की जगह क्या है v, और a की जगह क्या है m upon two K T. X की जगह तो v और a की जगह क्या है m upon two K T, तो क्या है टू ए स्क्वायर का, तो one upon two m upon two K T का स्क्वायर। मैंने यही तो करा, ये इंटीग्रल का फॉर्मूला है, डायरेक्ट सोल्व करके आता है। ये रहा, मैंने यही तो करा, वो m upon two K T का स्क्वायर, यहाँ तो टू टू या फोर होगा, काट के सारा ये बचेगा, आप काट सकते हो इजीली। अब मैं सारा रफ कर दूं बच्चा, आपने स्क्रीनशॉट साथ लेते चल रहे होंगे, इतना मुझे यकीन है, सारा रफ हो गया। अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट और भी खतरनाक है, R M S. R M S थोड़ा वाइट मार्कर ले लेते हैं, ठीक है। आर एम एस मतलब root mean square speed of molecules. तो हम R M S, R M S का मतलब तो आप समझ गए। तो यहाँ मैं आपसे पूछूं आर एम एस कितनी होगी, वी आर एम एस, तो आप क्या करोगे, स्क्वायर करोगे, वर्ग माध्य लोगे और फिर under root, root mean square. तो सर पहले रूट करेंगे, नहीं, हिंदी में इसे बोलते हैं वर्ग माध्य मूल, यही तो बोलते हैं, वर्ग करो माध्य करो और फिर मूल ले लो, वर्गमूल। तो ये क्या है, V R M S, root mean square. तो सर इसे वी एस एम आर क्यों नहीं लिखते बेटा, इधर की साइड से चलते हैं इसमें, तो पहले स्क्वायर लेंगे फिर मीन लेंगे और फिर रूट ले लेंगे। वो लैंग्वेज आप लिख सकते हो, let us consider a gas consist of n molecule V one V two V three with the velocity of n molecules. तो वी आर एम एस कितना हो गया आपका, वी आर एम एस कितना हो गया, पहले मॉलिक्यूल्स का V one square plus V two square plus V three square plus V N का प्लस डॉट डॉट तो लो, प्लस Dot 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 V N का स्क्वायर अपॉन एन और पूरे का क्या है अंडर रूट। ये एक के लिए थी, ये एवरेज था, एवरेज को खोल के मैंने ऐसे लिख दिया। तो मैं वी आर एम एस कैसे लिख सकता हूँ, V R M S is equal to ऊपर क्या आ जाएगा जीरो से इन्फिनिटी वी स्क्वायर, पहले की तरह लिख रहा हूँ बिल्कुल, N V D V. Sir ये एन वी कहाँ से आ गया मुझे बताओ तो सही, और पूरे की पावर कितनी है, अंडर रूट है पूरे का वन बाई टू। अरे यार वही लिखेंगे, आप लिखोगे एन वन वेलोसिटी है वी वन की, एन टू है वी टू की, तो क्या आ जाएगा यहाँ N one V one square plus N two V two square plus N three V three square. तो शॉर्टकट में उसे क्या लिख दोगे, एन वी का स्क्वायर। सेम पहले की तरह अब मैंने डायरेक्ट कर दी ये वाली लाइन, क्योंकि अब मुझे कोई मतलब नहीं लिख रहा बार बार एक लाइन को लिखने का, समझ गए। अब आप क्या कर सकते हो, इसे सोल्व कर सकते हो। सर कैसे, अरे यार स्मॉल एन है अपॉन कैपिटल एन है, ये क्या होगी आपकी पी ना बन गया, number of events in favour upon total number of probability ना होता क्या एक तरीके से हो। चलो अब हम इसे सोल्व कर सकते हैं। तो मेरे पास वी आर एम एस कितना हो गया, V R M S equals to zero से इन्फिनिटी वी स्क्वायर पी किन की, वी मॉलिक्यूल्स की, डी वी की पावर वन बाई टू। अब इंटीग्रल करना आप जानते हो या नहीं जानते? सर जानते हैं। चलो ना भी जानते हो तो आप इसकी वैल्यू रखो पी वी डी वी से एन वी डी वी, तो एन की जगह क्या रख दोगे पी वी डी वी, और जब इसे सोल्व करोगे तो सोल्व करके ये आ जाएगा under root three K T upon M. अगर सोल्व नहीं होता तो मुझे बताना, do your self, do your self. अगर नहीं सोल्व होता तो मुझे बताना, कल की क्लास में आपसे सोल्व करा दूंगा। अब मोस्ट प्रोबेबल, मोस्ट इसमें भी मैं हिंट दूंगा बस, मोस्ट हिंट दूंगा बस, क्योंकि ये कोई खास टॉपिक है नहीं। मोस्ट प्रोबेबल मैंने ये इसमें भी कराए हुए हैं, किसमें किसमें कराए हुए हैं, काइनेटिक थ्योरी में, उसमें आपने बेसिकली ये पढ़े हुए हैं। तो मोस्ट प्रोबेबल कुछ नहीं होता, जो आपका पी है उसका डिफरेंशियल कर दो। तो अगर मैं आपसे पूछूं मोस्ट प्रोबेबल क्या होता है, तो मोस्ट प्रोबेबल जो आपकी स्पीड है वो under root two K T upon M आती है। अब क्वेश्चन ये नहीं बनता, क्वेश्चन ये नहीं बनता, क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन ये बनता है कि V R M S, V bar और वी एम पी ये सही है, या वी एम पी वी बार या वी आर एम एस ये सही है, या कुछ भी और चीज चेंज कर देगा। तो मैं आपको बताऊं ये वाली सही है, ये गलत है। सर ये तो कैसे याद रखेंगे, देखो मैंने क्या याद रखा था, वी आर एम एस तीन है इसमें, तो under root three K T upon M.
वी एम पी इसमें दो हैं तो टू के टी अपॉन एम। और भैया जो आपका मोस्ट वो बच गया खाली वी, उसमें ना यहाँ एक है ना दो है, तो वो आप जो तीसरा बच गया वो क्या बच गया, एट के टी अपॉन एम, उसे आप ऐसे याद रख लो, सिंपल पाई एम, सिंपल ऐसे याद रख लो, या one point five nine six under root K T upon M. तीन थे आर एम एस तो तीन आ गया, दो थे तो दो आ गया, कुछ भी नहीं है तो कुछ भी नहीं आया। समझ गए बेसिक। अरे यार पहले दो आएगा यानी कि मोस्ट प्रोबेबल, फिर तीन आएगा, और जो बेचारा कुछ नहीं है सिर पे गंजा है वो बीच में आ जाएगा। ये आपका ऑर्डर है, समझ गए। अब इसे तैयार करना, कल हम क्या करेंगे, बहुत सारे न्यूमेरिकल करेंगे इन पे। सर आप केटी इसका मोस्ट प्रोबेबल का प्रूफ क्यों नहीं करा रहे? आपको प्रूफ कोई से का भी नहीं करना, ध्यान रखना। मेरे दिमाग में कीड़ा था जो मैंने आपको बता दिया, पर आपको कोई से का भी प्रूफ नहीं करना है। हम क्या करेंगे, इन पर क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चंस आएंगे बहुत सारे, तो हम उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे केवल, और कुछ नहीं करना हमें। मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए गुड लक, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, प्रणाम, शुभ संध्या।